Welcome back प्यारे स्टूडेंट्स। आज के इस क्लास में आप सभी प्यारे स्टूडेंट का स्वागत है। आज के इस क्लास में हम लोग डिस्कशन करेंगे एग्रीकल्चर इंजीनियरिंग का, तो ये थर्ड लेक्चर है और इस थर्ड लेक्चर में आज बात करेंगे आईसी इंजन के बारे में। इसके पहले वाले लेक्चर में हम लोग देखे थे कि आईसी इंजन क्या है, क्लासिफिकेशन और इंजन के part, mechanisation, farm power, source of farm power, ये सब टॉपिक पिछले लेक्चर में कवर हो चुका है। आज का लेक्चर एग्ज़ाम के दृष्टिकोण से बहुत ही महत्वपूर्ण है, इसलिए आप लोग अच्छे ढंग से इसको देखिए और पढ़िए बेटा। तो आपका है कि principle of operation of IC engine. अगर एक आईसी इंजन चल रहा है, कार्य कर रहा है, तो उसका सिद्धांत क्या होगा, किस सिद्धांत पर वो कार्य करेगा, वो चीज़ आज बेटा जानना है। इसके पहले आप लोगों को बताए थे कि स्ट्रोक क्या है, TDC क्या होता है, BDC क्या होता है, थोड़ा सा पॉइंट कवर किए थे। तो आपको जानना है कि आईसी इंजन का सिद्धांत क्या है। तो सबसे पहले जानिए कि ये क्या होता है। इसको बोलते हैं सिलेंडर। एक सिलेंडर है, इस सिलेंडर के अंदर क्या है, पिस्टन है। पिस्टन के ऊपर क्या होता है बेटा, हेड होता है। हेड में क्या होता है, एक इंटेक वाल्व होता है और एक एग्जॉस्ट वाल्व होता है। एक इंटेक हो जाएगा, ये मान लीजिए इंटेक हो गया और ये वाला हो गया एग्जॉस्ट वाल्व। दो वाल्व होते हैं और इन्हीं एक वाल्व इंटेक वाल्व खुलता है तो इसमें वायु और दहन का जो मिश्रण है, सॉरी वायु और ईंधन का जो मिश्रण है वो सिलेंडर के अंदर प्रवेश करता है। प्रवेश करने के बाद फिर कंप्रेसर बनता है, पावर उत्पन्न होता है। फिर पावर उत्पन्न होने के बाद एग्जॉस्ट वाल्व खुलता है, जली हुई गैसें बाहर निकल जाती हैं। हाँ, अब जब पावर उत्पन्न हुआ तो पावर उत्पन्न होने के बाद इसमें दहन हुआ, दहन से पावर दबाया गया पिस्टन को। जब पिस्टन दबता है तो पिस्टन का लोड कनेक्टिंग रॉड के ऊपर आता है। फिर कनेक्टिंग रॉड, ये मान लीजिए पिस्टन, और पिस्टन के बाद फिर क्या है, कनेक्टिंग रॉड है। ये कनेक्टिंग रॉड, कनेक्टिंग रॉड के बाद फिर क्या होता है, क्रैंक शाफ्ट होता है। क्रैंक शाफ्ट जो, क्रैंक शाफ्ट जो होता है ये अप डाउन ऊपर नीचे मूवमेंट करता है और जो कनेक्टिंग रॉड ऊपर नीचे मूवमेंट करता है। क्रैंक शाफ्ट जो होता है ये रोटेशनल फॉर्म में मतलब रोटेट करने लगता है। तो ये पूरा एक इंजन चलने का सिद्धांत होता है। इसमें जो लिखा है कि इंटरनल कंबशन इंजन में पावर उत्पन्न करने के लिए सिलेंडर में हवा और हवा और ईंधन का मिश्रण भरा जाता है और इस प्रकार गैस के जलने के उपरांत शक्ति उत्पन्न होती है जो पिस्टन के ऊपर लिया जाता है।
और फिर आ, लिया जाता है जिससे जो रेसिप्रोकेटिंग मोशन इसमें में चलता है और फिर पिस्टन की यह गति कनेक्टिंग रॉड के द्वारा क्रैंक शाफ्ट द्वारा रोटरी मोशन में परिवर्तित कर दी जाती है। तो बेटा ये चीज़ आपको समझ में आ गया होगा कि एक आईसी इंजन चलता है किस सिद्धांत पे चलता है। देखिए चाहे जो छोटा इंजन हो, बड़ा इंजन हो, एक सिलेंडर इंजन हो, दो सिलेंडर इंजन हो, दस सिलेंडर इंजन हो, एक ट्रक का इंजन हो या एक छोटे ट्रैक्टर का इंजन हो, प्रिंसिपल सबका एक होगा, सिद्धांत सबके एक ही होंगे। मॉडल अलग होगा, हार्स पावर अलग होगा, वो सब अलग हो सकता है, लेकिन सिद्धांत एक होगा। सभी आईसी इंजन का सिद्धांत सिर्फ एक होगा। आगे बेटा इसमें दो टॉपिक, दो टर्म दिया है, एक होता है TDC और एक होता है BDC। इसमें लिखा है कि पिस्टन position nearest to the cylinder head is known as TDC। Means कहने का अर्थ क्या है, इसको पहले भी आपको बता चुके हैं, ये सिलेंडर है, अगर इस सिलेंडर में पिस्टन का पोजीशन ऊपर की तरफ है, मतलब हेड के अगर नियरेस्ट है, तो ये भाग होता है TDC। और जब यही पिस्टन ये सिलेंडर के अंदर नीचे के भाग में, कहा जाता है नीचे के भाग में, means piston position nearest to the cylinder bottom is known as BDC। जब पिस्टन ये नीचे के बिल्कुल बॉटम में होता है तो इसको बेटा हम क्या बोलते हैं, BDC। तो प्यारे स्टूडेंट, इसमें आपको एक क्लियर हो गया कि BDC क्या होता है और TDC क्या होता है। और बेटा अगर आपको TDC और BDC क्लियर हो गया तो आपको स्ट्रोक भी क्लियर हो जाएगा। तो the movement of piston from TDC to BDC और BDC to TDC is known as stroke. मतलब एक पिस्टन है जो ऊपर से नीचे, ऊपर क्या है TDC, नीचे क्या है BDC। अगर ये पिस्टन TDC से BDC तक आ जाता है या ये पिस्टन पुनः ये BDC से और TDC की तरफ चला जाता है तो इसी को हम क्या बोलते हैं, एक स्ट्रोक बोलते हैं। मतलब पिस्टन अगर ऊपर से नीचे आ गया, TDC से BDC आ गया तो उसको स्ट्रोक बोलेंगे, या नीचे से ऊपर चला गया तो उसको भी क्या बोलते हैं, स्ट्रोक बोलते हैं। तो ये चीज़ बेटा आपको क्लियर हो गया कि आईसी इंजन का प्रिंसिपल क्या है, TDC क्या है, BDC क्या है और स्ट्रोक क्या है। आगे बेटा देखते हैं हम लोग अगला टर्म्स क्या है। ये भी क्वेश्चन पूछा जाता है शॉर्ट नोट में कि क्रैंक थ्रो क्या होता है। तो क्रैंक शाफ्ट के केंद्र, आ, आ, केंद्र से क्रैंक पिन का जो केंद्र तक की दूरी होती है उसी को हम क्रैंक थ्रो बोलते हैं। मीन्स या एक स्ट्रोक की आधी दूरी होती है। कहने का अर्थ क्या है कि यह एक सिलेंडर है और ये ये टॉप है, ये बॉटम है। अगर पिस्टन केवल इसके बीच, मतलब जो केवल अगर आधी दूरी में चलता है तो उसको हम क्या बोलते हैं, क्रैंक थ्रो बोलते हैं। और यहाँ पर क्रैंक शाफ्ट जो होता है उसका केंद्र बिल्कुल पिन के बराबर में होता है, तो इसी को हम क्या बोलते हैं, क्रैंक थ्रो बोलते हैं। ये भी क्वेश्चन बेटा कभी-कभी पूछ लिया जाता है। अगला होता है कि टाइप्स ऑफ आईसी इंजन, जो इंटरनल कंब्यूशन इंजन है वो क्या होता है। आईसी इंजन तो आपको क्लियर ही है कि अगर सिलेंडर के अंदर दहन क्रिया सिलेंडर के अंदर ही होता है तो उसी को आईसी इंजन कहते हैं। अब इसमें बेटा स्ट्रोक के आधार पर दो प्रकार का होता है आईसी इंजन। एक होता है Four Stroke, अभी आपको आगे क्लासिफिकेशन बताए भी थे। एक बेटा होता है Four Stroke और एक होता है Two-Stroke साइकिल इंजन। नाम से कि Four Stroke साइकिल इंजन, मतलब अगर कोई इंजन Four Stroke में अपना एक चक्र पूरा करता है, अपना एक साइकिल पूरा करता है, तो उसको हम Four Stroke साइकिल इंजन कहते हैं। अब Four Stroke, अब आपको स्ट्रोक तो बेटा क्लियर हो गया कि स्ट्रोक क्या है, कि पिस्टन ऊपर से नीचे आना, मतलब TDC से ये TDC, ये BDC है, इस पे एक चक्र आना ऊपर से नीचे, तो एक आपका एक स्ट्रोक हो गया। तो इसी तरीके से एक बार ऊपर से नीचे, फिर नीचे से ऊपर, फिर ऊपर से नीचे, फिर नीचे से ऊपर, तो इस प्रकार क्या होगा, Four Stroke होगा। अगर ये चार चक्कर मतलब पिस्टन अप डाउन करता है तो फिर क्या होता है, एक साइकिल कंप्लीट होता है। क्या होता है बेटा, एक साइकिल कंप्लीट होता है। दूसरा होता है Two-Stroke साइकिल इंजन, मतलब जो क्रिया है वो केवल Two-Stroke में अगर एक चक्र पूरा कर लेता है तो उसको बेटा हम Two-Stroke साइकिल इंजन कहते हैं। पहले बेटा हम देख लेते हैं कि Four Stroke साइकिल इंजन आखिर में है क्या, क्या होता है Four Stroke साइकिल इंजन और एक एक स्ट्रोक में कौन सी क्रियाएँ होती हैं। तो पहले तो हम इसमें लिखा है कि in four stroke cylinder engine all the event of taking place inside the cylinder are complete in four stroke of the piston. This engine has, uh, got valve. अब यहाँ पर वाल्व के द्वारा क्या होता है कि कैसे कैसे कंट्रोलिंग क्या क्या होता है, इस चीज़ को पहले जान लेते हैं। हम क्या करते हैं कि यहाँ पर एक ही चक्र को हम लोग चार सिलेंडर पहले बना लेते हैं, उसके बाद देख लेते हैं।
तो इसमें चार क्रिया होती है। सबसे पहला जो स्ट्रोक होता है उसको बेटा हम इनटेक स्ट्रोक बोलते हैं। आप जानते हैं कि इसमें सिलेंडर के ऊपर क्या होता है, हेड होता है। हेड के ऊपर दो वाल्व होता है, एक इनटेक वाल्व होता है और एक एग्जॉस्ट वाल्व होता है। तो इसमें क्या होगा बेटा, इनटेक वाल्व खुलेगा और एग्जॉस्ट वाल्व बंद रहेगा। अब इनटेक वाल्व खुलता है तो इसीलिए इसको हम बोलते हैं इनटेक स्ट्रोक, जिसमें जब पिस्टन क्या होता है कि ये बी डी TDC से BDC की तरफ आता है, मीन्स ऊपर से नीचे आएगा तो क्या करता है, एयर को सक करता है। एयर और ईंधन के मिश्रण को आप कह सकते हैं ये क्या करता है, अंदर खींचता है, इसलिए इसको बेटा हम इनटेक स्ट्रोक बोलते हैं। तो इस स्ट्रोक में इनटेक वाल्व खुलेगा लेकिन एग्जॉस्ट वाल्व यथावत बंद रहेगा। अब बेटा हम दूसरे पे आते हैं। दूसरे में क्या होता है, यहाँ पर ऊपर वाल्व एक इनटेक और एग्जॉस्ट, ये दोनों वाल्व बंद रहेंगे। पिस्टन क्या हो रहा है, अब यहाँ पर एक बार ऊपर से नीचे आएगा तो नीचे से ऊपर जाता है, मतलब इस दिशा में पिस्टन मूवमेंट करेगा। जब पिस्टन ऊपर जा रहा है, दोनों वाल्व बंद हैं, तो एयर क्या होगा, दबेगा। तो उसको दबेगा तो क्या होता है, कंप्रेस होता है, प्रेशर होता है। इसलिए बेटा इसको हम क्या बोलते हैं, कंप्रेशन स्ट्रोक बोलते हैं। इसको क्या बोलते हैं, कंप्रेशन स्ट्रोक के नाम से जानते हैं। अगला चीज़ देखते हैं बेटा इसमें, ये आपका सिलेंडर, सिलेंडर के अंदर क्या पिस्टन, इसमें भी बेटा दोनों वाल्व इनटेक और एग्जॉस्ट दोनों वाल्व बंद रहेगा और जहाँ पर कंप्रेस हो चुका है, बिल्कुल दबाव पड़ा है, और जैसे ऊपर आएगा और फिर यहाँ दबाव पड़ता है तुरंत दहन हो जाता है। अगर स्पार्क प्लग है तो उसकी चिंगारी या तो फिर दबाव के कारण दहन क्रिया होती है। तो दहन होने के बाद जब उसमें बहुत ज़्यादा धुआं कह सकते हैं उड़ेगा तो दबाव डालेगा। किसके ऊपर डाल, दबाव डालेगा बेटा, पिस्टन के ऊपर। तो फिर पिस्टन क्या होता है, ये दबाव के कारण ऊपर से नीचे की तरफ आता है तो शक्ति उत्पन्न होता है। इसीलिए बेटा इसको हम पावर स्ट्रोक बोलते हैं। क्या बोलते हैं, पावर स्ट्रोक। अगला आता है बेटा इसमें जो आपका अगला स्ट्रोक होता है, मीन्स जो आपका चौथा स्ट्रोक होगा वो आपका क्या होगा, अब इसमें जो वाल्व इनटेक और एग्जॉस्ट, तो इसमें इनटेक वाल्व तो बंद रहता है लेकिन एग्जॉस्ट वाल्व खुल जाता है और इसमें पिस्टन नीचे से ऊपर की तरफ गति करता है और इस प्रकार जैसे एग्जॉस्ट वाल्व खुलता है जली हुई गैसें बाहर निकल जाती हैं और इस प्रकार एक साइकिल चार स्ट्रोक में पूरा इंजन क्या करता है, कंप्लीट हो जाता है। इसी प्रकार से इसको आप क्या कहते हैं, Four stroke cycle engine. क्या कहते हैं बेटा, Four stroke cycle engine. अब इसमें देख लेते हैं, ये आपका क्या है, सक्शन स्ट्रोक। फिर वही चीज़ है कि पिस्टन मूव टू TDC BDC, मतलब ऊपर से नीचे की तरफ पिस्टन मूवमेंट करता है। Intake valve is open and, and the exhaust valve is closed. तो इंटेक वाल्व क्या होगा, खुला रहेगा, एग्जॉस्ट वाल्व क्या होता है, बंद होता है। तो the pressure inside the cylinder, यहाँ पर क्या होता है कि सिलेंडर के अंदर प्रेशर कारण एटमॉस्फेरिक प्रेशर से उसमें एयर और ईंधन सिलेंडर में क्या होता है, भर जाता है। फिर fresh air from the atmosphere is soaked में किस क्या करता है कि अंदर को सेक कर लेता है और सक करके और अपने अंदर मीन सिलेंडर के अंदर पूरा एयर भर जाता है। दूसरा क्या होता है बेटा, कंप्रेसर। अब इसमें पिस्टन move up, up from BDC to TDC, मतलब नीचे से और पिस्टन ऊपर की तरफ गति करता है। Both intake and exhaust valve are closed, मतलब दोनों वाल्व, इंटेक वाल्व भी और एग्जॉस्ट वाल्व, दोनों वाल्व क्लोज हैं। और the, uh, air fuel mixture in the cylinder is the compress, मतलब जो इंटेक, अ, के द्वारा, अ, एयर और फ्यूल का मिश्रण जो इंटेक किया गया था वो दोनों क्या होते, उन दोनों पर क्या होता है, कंप्रेस करते हैं, मीन्स उस पर दबाव पड़ता है। इसी को इसलिए हम इसको कंप्रेशन स्ट्रोक के नाम से भी जानते हैं। अगला यहाँ पर कंप्रेस होने के बाद फिर वर्किंग या पावर, अ, स्ट्रोक के नाम से जानेंगे। तो द बर्निंग, अ, गैसेस स्प्रेड, अब यहाँ पर क्या होगा कि बर्निंग मतलब दहन क्रिया होगी और दहन क्रिया होने के बाद the पिस्टन is push from TDC to BDC, means पिस्टन पुनः ये ऊपर से नीचे की तरफ दाब के द्वारा पुश किया था वो आता है। तो the, this moment of the पिस्टन, uh, is converted into rotary motion of the crankshaft through connecting rod, मतलब कनेक्टिंग रॉड के द्वारा ये क्रैंकशाफ्ट को एक रोटरी मोशन में कन्वर्ट करने का काम करता है। Both intake and exhaust valve are closed, मतलब जो दोनों वाल्व हैं ये दोनों वाल्व क्या होंगे बेटा, क्या होंगे, ऑलरेडी क्लोज्ड रहेंगे। अगला हम चौथा स्ट्रोक देखते हैं कि चौथा स्ट्रोक इसका क्या है। चौथे स्ट्रोक में बेटा इसमें पिस्टन move TDC to BDC, अब पिस्टन इसमें पुनः मूव होता है TD to TDC to BDC, इसमें मूव करता है और इस प्रकार BDC टू TDC की तरफ मूवमेंट, मतलब ऊपर होगा, थोड़ा सा इसमें रॉन्ग है उसको सही कर, इस प्रकार से। और exhaust valve are open and intake valve are closed, इसमें ये चीज़ क्लोज रहेगा, उसको देख लेते हैं। और फिर इसमें जो भी बर्नट गैस है, जो जली हुई गैस है, वो force out out to the atmosphere through the exhaust valve. Exhaust valve के द्वारा वो एटमॉस्फेयर में चला जाता है। और इस प्रकार से फिर और यहाँ पर जो इंटेक वाल्व रहता है वो ऑलरेडी क्या होता है, क्लोज के बाद तुरंत फिर इंटेक वाल्व ओपन होगा और फिर से गैसें आने लगती हैं और इस प्रकार एक दूसरी साइकिल प्रारंभ हो जाती है। तो इस प्रकार से आप देखेंगे तो एक सिलेंडर है, इसमें एक इंटेक वाल्व और एक exhaust valve, connecting rod, crankshaft, ये क्रैंक केस होता है। तो इंटेक कौन कौन सा हो गया बेटा, Four stroke. ये चीज़ बहुत ज़्यादा ज़रूरी याद करना। पहला होता है इंटेक, दूसरा होता है कंप्रेस, तीसरा होता है पावर और चौथा क्या होता है एग्जॉस्ट। तो इंटेक वाल्व में इंटेक में केवल इंटेक वाल्व खुलता है, एग्जॉस्ट वाल्व में एग्जॉस्ट वाल्व खुलता है और सब में और इन दोनों में दोनों वाल्व बंद रहते हैं। ये सब कॉमन सेंस आप लोग थोड़ा दिमाग में रखिएगा। और बेटा आपको मेन चीज़ याद रखना है कि पहले में पिस्टन ऊपर से नीचे आता है, दूसरे में पिस्टन नीचे से ऊपर जाता है, तीसरे में पिस्टन दाब के कारण ऊपर से नीचे आता है और चौथे में भी फिर पिस्टन क्या होता है, ये नीचे से ऊपर की तरफ मूवमेंट करता है और इस प्रकार जली हुई गैसें वो ऑलरेडी उससे बाहर निकल जाती है। तो ये चीज़ आप लोग थोड़ा सा इसमें ध्यान देंगे। अगला आपका है principle operation of two stroke cycle engine. हम लोग देखते हैं बेटा कि टू स्ट्रोक साइकिल इंजन आखिर में है क्या। तो principle operation principle of operation of two stroke cycle engine. तो सबसे पहले इसमें देखते हैं कि क्या होता है कि इन इंजनों में उपरोक्त क्रियाएं, जो उपरोक्त क्रियाओं में मीन्स इंटेक, कंप्रेशन, पावर और एग्जॉस्ट सभी जब केवल क्रैंकशाफ्ट के एक चक्कर अथवा दो स्ट्रोक में पूर्ण हो जाता है तो उसी को हम टू स्ट्रोक साइकिल कहते हैं। मतलब उपरोक्त सभी प्रक्रियाएं इंटेक, कंप्रेशन, पावर, एग्जॉस्ट ये अगर दो स्ट्रोक में ही पूरा हो जाता है तो उसी को हम टू स्ट्रोक साइकिल इंजन कहते हैं। इसमें थोड़ा सा Four stroke और टू स्ट्रोक में थोड़ा सा अंतर होता है। उसमें क्या था बेटा, वाल्व लगा था, एक वाल्व था इंटेक और एक था एग्जॉस्ट वाल्व। इसमें वाल्व नहीं होता, पोर्ट होता है। इंटेक पोर्ट और एग्जॉस्ट पोर्ट, दो पोर्ट इसमें होता है। उसमें खुला क्रैंक केस था और टू स्ट्रोक साइकिल में क्या होता है, बंद क्रैंक केस होता है कि क्योंकि क्रैंक केस के अंदर से ही इसमें सिलेंडर के अंदर एयर प्रवेश करता है, ऊपर से पूर्णतः हेड लॉक होता है, केवल स्पार्क प्लग ही होता है।
तो फर्स्ट स्ट्रोक में देखते हैं क्या होता है बेटा, और उसमें पिस्टन पहले ऊपर से नीचे, इसमें सीधा नीचे से ऊपर जाता है। तो पिस्टन नीचे से ऊपर की ओर जाने के कारण, भाई पिस्टन क्या है, नीचे से ऊपर जाता है, जाने के कारण बंद बंद क्रैंक केस में दबाव घट जाता है और घटने के कारण जो उसमें कार्बोरेटर से जुड़ा रहता है और वो खुल जाता है और इस प्रकार क्रैंक केस में क्रैंक केस में उसमें आकर के वायु भर जाता है और जब वो सिलेंडर और पिस्टन में, पिस्टन सीधा TDC तक ऊपर की तरफ जाता है तो जाता है तो सीधा क्या होगा, जब पिस्टन भर गया और भरने के बाद पिस्टन ऊपर जाता है तो सीधा उसमें दबाव पड़ता है, मतलब अपने अंदर भर लिया और भर करके फिर ऊपर ले जा करके दबाता है। यहाँ पर खुला भर गया और फिर पिस्टन ऊपर जाता है तो ऊपर जा रहा है, ऊपर इसमें कोई वाल्व है नहीं, पोर्ट बंद ही है। तो जब ऊपर गया तो उससे क्या हुआ, कंप्रेस हुआ, मीन्स कंप्रेशन उत्पन्न हुआ। और जैसे ऊपर कंप्रेशन उत्पन्न होता है और तब तुरंत स्पार्क प्लग के द्वारा चिंगारी निकलता है और आग लग जाती है और इस प्रकार पावर उत्पन्न पावर उत्पन्न होता है। और फिर पावर क्या करता है, पिस्टन को नीचे की ओर ढकेल देता है, पिस्टन ऊपर से नीचे की ओर वो ढकेल देता है और इस प्रकार एक स्ट्रोक इसका कंप्लीट हो जाता है। बेटा देखते हैं कि सेकेंड स्ट्रोक में क्या होता है। सेकेंड स्ट्रोक में इसमें पिस्टन ऊपर से नीचे की ओर आता है और पिस्टन नीचे आने के कारण एग्जॉस्ट पोर्ट जो होता है वो से वो इंटेक पोर्ट उसका इंटेक पोर्ट जो खुल जाता है, एग्जॉस्ट पोर्ट खुल जाता है और इससे जली हुई गैसें बाहर निकल जाती है और फिर वही चीज़ क्रैंककेस प्रेशर बढ़ने के कारण एग्जॉस्ट वाल्व बंद हो जाता है और फिर प्रथम स्ट्रोक में जैसे इंटेक पोर्ट खुलता था उसी अनुसार पुनः इसमें ईंधन और वायु का मिश्रण इसमें प्रवेश करता है। तो इस प्रकार से आप देखते हैं कि ये टू स्ट्रोक में अपना पूरा एक साइकिल कंप्लीट कर लेता है। तो ये आपका होता है टू स्ट्रोक साइकिल इंजन। तो ये आपका हो गया two stroke cycle engine. Two stroke cycle engine की कुछ विशेषताएं हैं। इसमें केवल दो स्ट्रोक में ही अपना एक क्रिया चक्र पूरा कर लेता है और इसका क्रैंक केस क्या होता है, हमेशा बंद रहता है। इसमें हल्के फ्लाई व्हील की आवश्यकता होती है।
और आप देखेंगे तो इसकी रचना बिल्कुल सरल होती है। इसमें वाल्व सिस्टम नहीं होता है। इसमें वाल्व की जगह क्या होता है, पोर्ट होता है, जो पोर्ट इसमें प्रमुख तौर पर लगा रहता है। अगला चीज़ बेटा इसमें एक पॉइंट और देखते हैं कि difference between two stroke cycle engine and four stroke cycle engine, दोनों में अंतर क्या है। बेटा अक्सर पूछा भी जाता है एग्जाम में कि टू स्ट्रोक और Four stroke cycle engine में अंतर क्या है। तो कुछ तो कॉमन अंतर है जो आपको टू स्ट्रोक और Four स्ट्रोक पढ़ रहे थे उसमें भी आपको क्लियर हो गया होगा। पहला आपका यही है कि जो Four stroke cycle engine है वो Four स्ट्रोक में अपना एक साइकिल कंप्लीट करता है, और जो टू स्ट्रोक साइकिल इंजन है वो टू स्ट्रोक में अपना एक साइकिल पूरा करता है, यही चीज़ है। दूसरा अभी मैंने आपको बताया कि इसमें वाल्व सिस्टम जो Four stroke cycle engine है उसमें वाल्व इंटेक और एग्जॉस्ट वाल्व लगा होता है, जबकि वहीं टू स्ट्रोक साइकिल इंजन में इसमें इंटेक और एग्जॉस्ट पोर्ट होता है, इसमें।